अद्भुत बाहर कुद्रत की बारिश है अंदर जिन्वानी की बारिश है अंदर प्रभुग वानी बरस रही है बाहर की बारिश मोसम को ठंडा कर देती है और जिन्वानी हमारी मानस की गर्मी को शामत कर देती है इसी लिए इन आगमों का अनुष्ठान होता है यह पवित्रतम अनुष्ठान है कोई महसूस करे तो यह वो अनुष्ठान है जिसके जरिये आपकी आत्मा में परम्त्रप्ति आ सकती है यह जिन्वानी कानों से बहती हुई हिर्दे तक जा सकती है हिर्दे में अगर समा जाए तो परतेक आत्म परदेश तक पहुँच सकती है आपका एक एक रोम आत्म परदेश है अगर जिन्वानी का पानी आपके रोम रोम तक पहुच गया तो आपकी जीवन की चादर निर्मल हो जाएगी जीवन की चादर को धोने के लिए आगम का पानी जरूरी है हमारे पास आगम का पानी है लेकिन जीवन की चादर को पानी से अगर जोड़ा नहीं उसमें डुबोया नहीं तो जिन्वानी का पानी जीवन की चादर को छुएगा नहीं उसमें डूबने दो आपको सवा सवा डेड़ डेड़ घंटे जो मैं बेठाता हूं वो इसी का ही एक अभ्यास है कि जीवन की चादर को जिन्वानी के पानी में डूबने दो डूबने दो डूबने दो जो रंग जो गंदगी हमारी जीवन की चादर से जुड़ी हुई है एक बार उसे फूलने दो फूल गई तो वो गंदगी बाहर निकल जाएगी आपकी जीवन की चादर स्वच्छ हो जाएगी अदभुत पता नहीं ये भाव आपके मन में आते हैं या नहीं आते हैं यहां केवल सुनने के लिए नहीं दूबने के लिए आना है जीवन की चादर को डुबोना है मानस को पावन बनाना है जीवन की चादर पर लगे दागों को धोना है अठारे पापों के माध्यम से हमारी जीवन की चादर पर जितने भी दाग लगे हैं उन दागों को धोने का एक मात्र इस्थान यही है, अगर महसूस करो, तो वडगाउं सेरी का जो यह आनन समोशरन है, यह किसी मान सरोवर से कम नहीं है, यह मान सरोवर है, इस सरोवर में जिनवानी का पानी भरा हुआ है, आगम का पानी भरा हुआ है, लोग दूर दूर जाते हैं मान सरोवर में डुब किया लगाने के लिए, लेकिन आगम का जो यह मान सरोवर है, इसमें अगर डुब की दिल से लग जाए, तो सच कहता हूँ, जीवन का कनकन पवित्र हो जाए, उसको पवित्र करने का यह अनुस् आप सभी सरधा के साथ उपस्तित हो रहे हो, आपकी इस उपस्तिती के लिए मैं अनमोदना देता हूँ, अनमोदना करता हूँ, बाहर की बारिश ने आपको रोका नहीं, आपकी इस दरिया दिली को साधुवा देता हूँ दुनिया के बंधनों को तोड़ कर जो यहां आने की सोचता है, उसी में ही कल्यान हो जाता है, कि नहीं, मुझे वहां जाना है, दुनिया के सब काम पड़े रहेंगे, लेकिन मुझे वहां जाना है, यह भाव ही कितने पवित्र हैं, यह भाव ही कितने पावन हैं, नहीं, मै बोल सकती हूं या बोल सकता हूं वो बोलना है, महान पुर्षों का जेकारा लगाना है, और हमें अरिहंत मय बन करके रहना है, एक बार वीतरागता का आनंद का पान करना है, अमरित का पान करना है, ये भाव सोच करके आपके जितने भी कदम इस तरह बढ़े हैं, ये कदम अन यग्यों का फल देते हैं उतने उन यग्यों का फल नहीं मिलता जितना इन यग्यों का फल मिलता है आपका हर कदम धर्मिस्थान की तरफ जिन्वानी की तरफ जो बढ़ता है यह फल अनंत पुन्यवानी को अर्जित करवा देता है इसलिए कहता हूं कि सहजता से जब उपलब हो रहा है तो हम क्यों ना इस जिन्वानी का पान करें लीजिए आज उत्राध्यन सुत्र में 26 वा अध्यन है सामाचारी अगर इसको पढ़ोगे तो ऐसा लगेगा ये केवल संतों के लिए है केवल संतों के लिए है लेकिन ये मत समझना ये केवल संतों के लिए ही है अगर आप चाहो तो आप भी ग्रहस्ती में रह करके यथा सक्ती इसकी पालना कर सकते हैं आप भी ग्रहस्त में रहते हुए और इन चीजों की पालना करते हुए आप भी साधुत्य का आनंद ले सकते हो और ये मैं बार-बार आपको दोराता रहा हूँ कि भाव के अधार पर आप कभी भी साधु हो सकते हो यहां तक कि आपकी ड्रेश ग्रहस्ती की है आपकी पोशाग ग्रहस्ती की है लेकिन भाव अगर साधु वाले हो गए तो आप साधु ही होते हो मैंने ये बाना पहन रखा है और दुनिया के आकरसंसे में जुड़ गया तो इस बाने को पहने हुए भी मैं ग्रहस्ती हूँ तो भाव का चमतकार है भाईया भाव के जरिये आप घर में रहते हूँ भी साधु बन सकते हो और भाव के जरिये में इस्थानक में रहते हूँ ये भी ग्रहस्ती बन सकता हूँ और ये जो आगम है हमको चेताने के लिए हैं समझाने के लिए हैं बहलाने के लिए नहीं है सुलाने के लिए नहीं है समझाने के लिए यह जगाने के लिए चार लाईने और आज गाते गाते ही आनंद लेते हैं गाते गाते आनंद भी लेते हैं और समझते हैं क्योंकि गाने में आप बहुत जल्दी समझ जाते हो पल्ले तुरंट पढ़ता है कान में अम्रित गिरता रहता है और बुद्धी तक जाता रहता है पर यह मैं कहता हूं कि बुद्धी से सोचना जरूर चिंतन जरूर करना लेकिन इस बुद्धी तक छूने वाले अम्रित को प्रग्या तक जरूर ले जाना हिड़की तलहती तक जरूर ले जाना क्योंकि एक बात कहता हूं कि विरक्षों के पत्तों को सीचने से कुछ नहीं होगा पानी जब जड़ों तक जाएगा तभी विरक्ष हरे भरे रहते हैं ये हमारा पत्ते हैं पत्ते उपर से कितने ही ढालते रहो फिर देखना आपके जीवन में हरियाली आती है या नहीं आती आपके जीवन में खुसहाली आती है या नहीं आती बड़े से बड़े दुखों में भी आपके चेहरे पर मुस्करहाट आती है या नहीं आती ये पहचान बताती है कि प्रतिकूल प्रस्तितियों के अंदर भी अ अगर आप के चहरे पर मुश्कुराहाट है और जब यह सोच लेते हो कि भईया यह करम जितनी जल्दी भुगतलू अच्छा है यह भाव जब आते हैं और करम जब प्रभाव में आते हैं पाप करम का उदे आता है तो प्रतीकूल प्रस्तिती आती है और पुन्य करम का उदे है तो अनुकूल प्रस्तिती आती है दोनों ही प्रस्तितियां हमको भर्मित कर देती हैं क्योंकि एक प्रस्तिती के अंदर हम दुखी हो जाते हैं एक प्रस्तिती के अंदर हम अकड़ जाते हैं और दोनों ही मनस्तितियां वीप्रित होती है विक्रित होती है इसलिए कहते कि सुख में प्फूलना नहीं चाहिए और दुख में रोना नहीं चाहिए दोनों के बीच में जब संतुलन बनता है यह जिनवानी का प्रभाव होता है इस जिनवानी के अमरित को पीने का प्रियास कीजिएगा साध्यू की आचारसंग्हिता ये समाचारी साधु की अचार संहिता है साधु की आचार संहिता पाले ना अनिवारिय है सम्यक विवस्था के लिए ये है साधु का करतव्य है आचरन से पुष्ट होती आचरन से पुष्ट होती रत्न त्रय की साधना भवपार पाने के लिए कोई नहो अवे हैले ना साधु की आचार संहिता पालना अनिवारिय है अगर मैं साधु बना हूँ तो जो मेरी आचार संहिता है जो हमारे आचारियों ने हमारे गुर्वों ने जीवन शेली को निर्धारित किया है कि कब खाना है कब सोना है कब बेठना है कब जाना है कैसे क्या क्या करना है जितनी हमारी अचार संगीता है उसका पालन करना जरूरी है अचार संगीता का पालन अगर नहीं करेंगे तो सादु जीवन में आनंद आएगा ही नहीं और आनंद अगर नहीं आया तो ये वेश केवल भार स्वरूप है ये बोज श्वरूप है और कुछ नहीं है इसके अलावा तो हमें ये सोचना है कि संग्ये विवस्था को समीचीन रखने के लिए संग्ये विवस्थाओं को सुन्दर और स्वस्थ रखने के लिए ये हर साधू और साध्वी का करतव्य है कि हम समाचारी का पालन करें और देखिए इसके अंदर समाचारी में एक शब्द बड़ा महत्पून है समाचारी समाचारी सामान आचार वाले एक विवस्था है कि ये लगे कि ऐसा समाचार है इनका इसकी ये विवस्था है तो आचार इसमें महत्पून है केवल बोलना ही नहीं केवल सोचना ही नहीं बल्कि उसको जीवन में उतारना भी है आचरन में उतारना भी है ये रतम त्रह की शाधना में किस तरह समाचारी सहोगी है और आपके घर को भी संभालने में कितने उप्योगी हो सकती है ये ताल मेल बिठाने का में प्रियास कर रहा हूं आप केवल ये ही सोचोगे भी महराज को क्या क्या करना है तब तो हो जाएगी गर बढ़ महराज ये करना करे ये ना करे ये ना करे तो तुम ये भी तो सोच सकते हो कि महराज ये नहीं करे तो हम भी तो कौन सा ये कर रहे हैं तब जब मिलान बैठाओगे ना तो हम संतों से शिक्षा भी मिलती है और ये भी हो सकता है आपके स्वच्छ और आदर्स जीवन को देख कर किसी भी संत के जीवन में प्रेरना आ सकती है ये भी तो आ सकता है कि ग्रस्ती होकर के भी इतना विवस्थित रहता है इतना मर्यादित रहता है इतना सयमित रहता है मै शंत होकर कि क्यों नहीं रहता हूं, आपसे हमें प्रेरना मिलती है, और हमसे आपको प्रेरना मिलती है, तभी तो आपको भावतिर्थ का हिस्से दारी मिली हुई है, आप भी चत्रविद्य संग का हिस्सा हैं, आप भी हमारे साथी हो, हमारे शहयोगी हो, हमारे लिए केवल हम नहीं आपकी प्रेरणा नहीं है, आप भी हमारे लिए प्रेरणा बन सकते हो, ये भगवान ने बड़ी सुन्दर विवस्था दी है संग के अंदर, कि स्रावक संत के लिए, साधु स्रावक के लिए प्रेरणा बन सकता है, सहयोगी बन सकता है, हम आपको कुछ सिखा सकते हैं, आप हमको कुछ दे सकते हो आप हमें सम्मान देते हो और हम भी आपको समाज में सम्मान की जिन्दगी जीने की प्रेरना देते हैं वो संदेश देते हैं जिन संदेशों के माध्यम से आपका जीवन भी सू विवस्थित होता है मरियादित रहता है और सुप्रतिस्ठित भी रहता है शीक्षा अपना लो जीवन धन्य बना लो जीवन चार लाइनों के अंदर समाचारी का क्या प्रियोजन है ये सुन्देश दे रहे हैं कथन करूंगा उसी चरिया का दूखों से जो दे मुक्ति निग्रंथे मुनि प्रति पालन कार भाव पार करन की है युक्ति मुनि जन्य का वेव हारे रोपिये समाचारी को पालो इससे एक बात समझना की हमारा हो या तुम्हारी हो जिन्दगी दो हिस्सों में बटी हुई है एक जीवन होता है व्यक्तिगत और एक जीवन होता है वेवहारगत समाजगत सामुदाइक जिसको हम बोलते हैं व्यक्तिगत मेरी सोच क्या है ये मेरी सोच है मैं अंदर क्या सोच रहा हूँ ये मेरी व्यक्तिगत सोच है किसी के बारे में मैं क्या सोच रहा हूँ ये मेरी व्यक्तिगत सोच है व्यक्तिगत मैं संत हूँ या नहीं हूँ ये मेरी अंदर की सोच है आप मुझे नहीं जानते हो कि मैं कितनी मात्रा में सादू हूँ कितनी मात्रा में नहीं हूँ क्योंकि ये मेरा अंतर का मामला है लेकिन मैं सादू हूँ या नहीं उसको समझने के लिए समाज को वेवार रूप दिखाई पड़ता है क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि मैं अंदर से साधू ना रहूं आप अंदर से स्रावक ना रहें लेकिन वेवहार से आप स्रावक और हम साधू नजर आते हैं उसका भी प्रभाव पढ़ता है उसका भी प्रभाव पढ़ता है देखने वाले के उपर वैवहार का प्रभाव पड़ता ही है तो ये जो समाचारी बनाई गई है ये आतम दृष्टी से तो बनाई ही बनाई गई लेकिन यक्तिगत दृष्टी से नहीं बनाई गई है ये समाचारी है सामुदाइक दृष्टी से संग्हिये द्रिष्टी से, समुदाई की द्रिष्टी से समाचारी बनाई गई है क्योंकि एक ही समाचारी की पालना करने वाले एक जेसी समाचारी की पालना करने वाले अनेको सादु साद भी हो सकते हैं लेकिन एक जेसे भाव रखने वाले तो सभी नहीं हो सकते समाचारी एक लेकिन भाव सभी के तो जो भाव है वो व्यक्तिगत है जो आचार है वो समाजगत है वो सामुदाइक है विचार मेरे परसनल हो सकते हैं लेकिन आचार मेरी समाज की बपोती है मेरी समाज की संपदा है और समाज से मुझे जुड़ना है में अपनी जो एक पहचान बनानी है संग की जो पहचान बनानी है वो मेरी समाचारी बनाती है इसलिए समाचारी सामुदाइक होती है ना कि व्यक्ति गत होती है वेर प्रभु के अम्तिन सुन लो और सुना लो जीवन धन्य बना लो अब समाचारी के कितने प्रकार हैं सुनिये परियो जन से ही बाहर जाए करे आवस्यम वाचन निव्रित हो कर जब लोटे तो करे निसीहिम वाचन लक्ष चेतना रहे गमन में इसका ध्यान रखा लो जीवन धन्य बना लो जीवन धन्य बना लो जब सादू अपने स्थान से बाहर जाए तो ये कहता हुआ जाए आवस्यम क्योंकि इतने सारे सादू बेठे हैं उनमें से कोई संत उठकर के गया है तो उसकी तरफ अगर वो बिना बोले जाए तो सोचे भाई ये क्यों जा रहा है किस लिए जा रहा है क्या मतलब है ये क्यों गूम रहा है पर लेकिन अगर उसने ये बोल दिया आवस्यही आवस्यही यानि इसका मतलब ये हुआ कि मैं किसी आवस्यत काम के लिए जा रहा हूँ जाता आवस्था ही आवस्था ही कहे और आता निश्य ही निश्य ही जब आए तो कहे निश्य ही यानि जिस कारिय के लिए मैं गया था उस कारिय को संपन करके यानि जावे तो भी पूछे आए तो भी बताए और यह घर का भी नियम हो सकता है कि आप लोग भी इस नियम को घर के अंदर लागु कर सकते ह Ciao नहीं कर सकते है आप आवस नहीं बोल सकते है लेकिन यह तो पह सकते हो अच्छान जी मैं इस काम के लिए जा रहा आओ तो जे जिनिंदर के साथ मैं आ गया हूँ यानि ये बड़ों का भी सम्मान हुआ और परंपरा का भी सम्मान हुआ खानदान का भी सम्मान हुआ और ये होना चाहिए और ये तूटने लगा है तूटने लगा है ये करम क्योंकि किसलिए तूटा है पहले आमने देखा है गरों के अंदर में दर्वाजे पर चोखट हुआ करती थी, दर्वाजे के पास ही एक तक्त हुआ करता था, उसमें कोई ना कोई हमारा बुजुर्ग, हाँ, बैठा रहता था, अब कोण जा रहा है, कोण आ रहा है, उसका हिसाब किताब उनके पास, इससे बड़िया कोई सीशी केमरा हो भी नहीं सकता, पर लेकिन अब करें क्या, अब ये केमरा खतम हो गया है, अब घर में कोई बुजर्ग तो रहे नहीं, बस, और उपर से चोखट और निकाल दी, वो जो देहली जो होती थी, पहले चोखट तभी होती थी वो, ये, ये, ये तीन खट है, चोखट तो वो देहली जिसको हम कहते हैं देहली, जिसको लांगते थे, लांगने से पहले सो बार सोचते थे, अब तो मामला साप, सटा सट, आओ और जाओ, अब तो दरवाजे के उपर भी, वो इस्पेशल मशीन लगी हुई है, दरवाजे अपने आप, अपने आप, नहीं, अपने आप खुलते नहीं हैं, धक्का मार के खोलना पड़ता, तुरंद बंद हो जाता है, तो ये, तो जाते, ये आप भी और हम भी, संतों को भी सोचना चाहिए, कि आवस्चही आवस्चही और निश्चही निश्चही, ये समाचारी के दो प्रकार अभी यहां पे आए, वेर प्रभु के अंति में सुन लो, सुना लो, जीवन धन्य बना लो, जीवन धन्य बना लो, गुरु अज्यासे करे प्रविर्ति, इसको आप प्रिछा कहते, पर करन करे अज्यासे, उसको प्रविर्ति प्रिछा कहते, निरूदेश से नहीं आए जाए, इसकी आदत डालो, जीवन धन्य बना लो, जीवन धन्य बना ले, जब हम बैठते हैं, तो गुरु मैंने ये काम करना, मैं ये काम करना है, यानि हर कारिय की अपने गुरु से अज्या ले, हाँ, चाहे स्वाध्याय करना हो, चाहे प्रतिलेखना करने हो, चाहे कुछ भी करने हो, पहले गुरु को बंदना करे, वहाँ जाए तिखुतों से बंदना करे और उनसे अज्ञा ले अपने लिए जो खुद करने हैं जो खुद करने के अज्ञा ले जाते हैं उसको आप रिच्छा कहते हैं आप रिच्छा यानि अपने लिए पूछना क्या मैं गुरुजी ये काम कर लूँ क्या मैं कपड़े ध आधियों के लिए पूछना क्या मैं इनका काम कर दूँ इनोंने इनोंने ये काम बोला है क्या मैं ये काम कर दूँ इनका दूसरे के लिए पूछना प्रति प्रिच्छा है आप प्रिच्छा और प्रति प्रिच्छा और ये काम आप भी अपने घर में लागो तुम ये तो सोच रहोंगे, महाराजी अपनी समाचारी हमारे घर में काहे को गुजा रहे, लेकिन हम ये बतला रहे, कि समाचारी के पालन करने से जहां संघ्ये विवस्था सुविवस्थित रहती है, वहीं पर इस समाचारी की पालन, अगर तुम भी करो तो आपकी घरेलू विवस्था भी बड़ों का सम्मान भी रहता है और एक बात बताओं आपको कोई भी काम कोई भी काम अगर तुम बड़ों से पूछ करके करोगे उसमें कोई विवधान आए गई नहीं यह मैंन मैथड यह है इसकी असली जड़ यह है कि हमने अपने बड़ों को पूछ कर किया कुछ भी किया बड़ों से पूछ करके किया यानि बड़े को ध्यान में है कि यह यह वो कर रहा है और पूछने मात्र से ही उनका आशिरवाद मिल जाता है उनकी शुकृति अगर मिल हाँ जाओ आहास्वहम जो तुझे अच्छा लगे वो कर उनकी शुकृति मिलते ही काम मे मैं बड़ों की इजाजत के बिना भी एक काम कर सकता हूं करत लो लेगा लेकिन विवधान आने की 90% संभावना उसके अंदर रहती ही रहती है तो बड़ों का सम्मान जहां नहीं होगा वहां पर आपके काम में विवधान इसलिए आप लोग अपने अपने घरों में बड़ मा होकर के भी और इखटी ज्वाइंट फेमिली है महरुपती आने वालों है जरा वही वही जरा दाल के अंदर घी चरा फाल तू डाल दे अरे दूसरे को देना वे ऐसे दे दो तो क्या जाता है ये जब तुम वहां पर भी इस तरह का कोई काम करते हो तो वहां पर दो भात ह होती है ये दुराव होता है और ये दुराव कहीं न कहीं आपके पुन्य को कहीं न कहीं चीन करता है कम करता है अगर पुन्यवानी को अगर तुम बढ़ाना चाहता हो घर में रहते हुए दी आप पुन्यवानी को बढ़ा सकते हो दूसरों का मान और सम्मान रखते हुए द वो भी कह सके आने वाले को गुरुजी इतना समय लगेगा यहां पर गए हैं यानि ये विवस्था छोटे और बढ़व के लिए यहां पर समान की भावना है वीर प्रभु की अंतिमवाने सुन लोर सुना लो जीवन धन्य बना लो भीक्सा में जो प्राप्त हुए हैं दूजों को दे आमंत्रन लाने को जाए तब पूछे क्या लाओं में मूनी गन इसे छंदना बतलाया है इसे छंदना बतलाया है शिष्ट भावे अपना लो जीवन धन्य बना लो वीर प्रभु की शुन लो शुना लो जीवन धन्य बना लो भीक्सा के लिए जाए गोश्री के लिए जाए तो अगर लेकर के आया है तो सबसे जिनका उपवास भी क्यों नहों उनको भी दिखाना चाहिए और एक संद पहले एक तो बोला करता था साहु हुझ्जामी तारियो साहु हुझ्जामी तारियो है मेरे गुरु भगवन्तों पधारों और देखो उदिखाने का क्यूं भाव था दिखाने का इसलिए भाव था कोई ऐसी चीज तो नहीं आई जो एकल्पनिये थी वो तु नहीं लेकर क्या तो भिक्सा लेकर के आए तो बुलाए सभी को यह नहीं कि फटा-फट माल अकेला ही खाजावे यह संतों का संतों के लिए विश्पेशल है कि भई गुरु महराज भी पाठ कर रहे हैं बढ़िया माल है अब रहा जा नहीं रहा बहुत देद हो कि तपस्या गोचरी की ऐसी नहीं बन जाती है भिख्षाचरी को तप ऐसे ही नहीं बोला है जहां सुद्ध भावना से जाना है और ये भी कहा कि जाते वक्त ये भी पूछे कि एक किसको क्या क्या लगे आप कह सकते हो कि ये को ज़रूरी है जो खपने वाला हूँ ज़ी मिल दूसरे की चिंता करना ये अपने आप में और ये काम आप भी आप भी इस नियम को घर में लागू कर सकते हो, इसको अपनी घर की समाचारी में डाल सकते हो, आपका घर स्वर्ग बन जाएगा सच कह रहा हो, आपके घर में भी स्वर्ग उतराएगा जिस आनंद में हम रहते हैं ना उस आनंद में आप भी रह सकते हो जहां छुपाव है दुराव है वो रिष्टे वहाँ पर तूटने शुरू हो जाते हैं और जहां एक दूसरे का सम्मान है दूसरे के परती उत्तम भाव हैं कि ये चीज उसके लिए अच्छी रहेगी बेसक से मिली मुझको है लेकिन उसको देता हूँ सबसे पहले उसको पूछता हूँ एक तो ये पता चल गया कि चीज के साथ आपको दूसरे की भी कीमत का पता है दूसरे के बारे में सोच रहे हो आप कम से कम आप स्वार्थी तो हाँ स्वार्थी व्यक्ती अपनी सोचता है लेकिन जो स्वार्थी नहीं होता सेवा भावी होता है संत हिर्दे जैसा होता है वो दूसरों की सोचने मातर से आप सादू बन जाते हो दूसरों की सोचने मातर से आपके अंदर साधु भाव आ जाते हैं जाने इच्छा अन्ने साधु की तदन रूप सेवा करना अथवा काम कराना उनसे इच्छा कार बरतिना अनुग रहे हो आपस में सब के संगिये जीवन पालो जीवन धन्ने बनालो वीरप्रभु की अंतिमे वानी और सुनालो जीवन धन्ने बनालो जीवन धन्ने बनालो अगर किसी साधु को किसी से भी काम कराना है तो पहले ये देखो कि तेरी ये काम करने की इच्छा है या नहीं पहला तो ये दूसरा अगर कोई काम करना है तो गुरु से ये कह कि ये काम मैं कर सकता हूं इसकी इच्छा है ये काम मैं कर सकता हूँ इसको हमारे इच्छाकार समाचारी कहती है कि इच्छाकार इसको कहते हैं कि इससे क्या होता है एक दूसरे के साथ हम जब संयोजन करते हैं नियोजन करते हैं दूसरे के काम में आते हैं तो इससे क्या होता है अनुग्रह बढ़ता है एक दूसरे के परती प्रेम बढ़ता है और प्रेम ही स्वर्ग में बदल जाता है और दूसरी बात अगर कोई हमसे चूख हो जाए क्योंकि समय हो रहा है कि इसको थोड़ा समेट देता हूँ प्रमादवस कोई चूख होए तो मिच्छा दुक्डम कहना अगर प्रमादवस गलती से हां ये निश्चे है यहां पर प्रमादवस प्रमादवस यानि गलती से कोई गलती हुई है बोलने में कोई चूख होई है चीज रखने में कोई चीज हुई है जो मैंने कुछ बताया न गल्ती करना मनुष्य का सोभाव है, गल्ती हो सकती है, लेकिन गल्ती को स्विकार करना, और गल्ती को स्विकार करके सामने वाले से माफी मागना, मिच्छामी दुक्डम, मिच्छामी दुक्डम कहते ही पाप खतम, इतना असान रस्ता भगवान ने बताया, कि गल्तिया आप स मिच्छामी दुक्डम, मेरे से भूल हो गई, बोलने में मैं संतुलित नहीं रह पाया, मैंने आपकी यहां रख दी, मैं यह चीज नहीं ला पाया, मैं आपका यह काम नहीं कर पाया, मैं प्रमाद में चला गया था, इसके लिए मैं हार्दिक्छमायाचना करता हूं, इसको मिध्याकार समाचारी भी कहते हैं अपनी निंदा करना इसके अंदर मिच्छामी का मतलब होता है अपनी क्योंकि गलती स्विकार करोगे नहीं तो मिच्छामी दुकडम आएगा कहां से मिच्छामी दुकडम तभी आ सकता है जब हम अपनी गलती क्योंकि कई लोग तो अपनी गल्ती मानने को आह तैयारी नहीं नहीं हम और गल्ती का क्या मतलब है आपके समझने में गल्ती हो रही है सामने बाले को बोल रहा है आपके समझने में गल्ती हो रही है मैंने कोई गल्ती नहीं करी यह एहंकार की विर्थी है लेकिन गलती हो गए तो उसे सहजता से स्विकार कर लेना और अपने दोसों को हम निकाल सकते हैं और दूसरा गुरुवर जब कभी बुलाएं ए साधू को संकेत करके गुरानी साधू को संकेत करके बुलाएं कि इधर आओ तहत ये काम करो तहती एक हमारी यहां एक बड़ा अच्छा सब्द है तहती वैसे तथा तथाती बोलते इसको तथाती तो इसका मतलब यह होता जैसा आपने कहा वेसा ही होगा तहती जो आपने फरमाया वो सही है तहत तहत श्रावग जी समाय करने तहत गुर दे हाँ यह तुम भी कर लिया करो बहु को अगर सास के ए बहु यह काम कर दे तहत आप आप कह सकते हो जी यह तहत सब्द घर में कहां को घुशा रहे हम नहीं पर लेकिन ऐसा आर्थ तो तुम समझे जी माजी यह भी तो कह सकते हो जी मैं अभी करती हूं यानि मना नहीं करना ज इसको हमारे तथाकार बोलते है, तथाकार समाचारी, एक मिच्छाकार समाचारी, एक तथाकार, तथाकार, जैसा कहा वेशा, मैं करने को तैयार हूँ, इससे क्या होता है, इससे विनम्रता प्रगट होती है, विनम्रभाव प्रगट होता है, विनेशीलता प्रगट होती है, स आपको सुशिष्य बनाता है आपको सुपुत्र बनाता है आपको कुलवधू बनाता है धरम पत्नी बनाता है यह सब रिष्टों के अंदर जहां शिरिकार करने के भाव आते हैं नंबरता के भाव आते हैं वहां पर यह तथाकार समाचारी काम करती है और दूसरा, जैसे गुर्देव आये सामने, शिष से बेठा हुआ है, इसको अभूत्यान समाचारी करें, अभ्यूत्यान, अभ्यूत्यान यानि जैसे गुरु आये, तो शिष से बेठा हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि गुरु जी विचाराओ आयो, और चेलो आराम से बेठो और गुरु जी क्या हाल चाल है, बेठे बेठे, गुरु जी थम से एक बात पुछू, आरे भाईया खड़े तो हो जाओ, तो यानि गुरु सनमुक आते ही एक दम, ऐसी तुमें भी बोल रहे हूं, थारी सास आ जावे तो खड़ी हो जाए गुरू, इज्जत तो ए बहु बे देखते ही, पहले ये घर में सभ्यता थी, पिताजी अगर आ जाते थे, तो पुत्र अपने आप खड़े हो जाते थे, मैंने ऐसे इसे पुत्रों को देखा है, कि जिनको कुछ शोक होता था, नसे नुशे का भी, अगर देखने मेरे पिताजी हैं, तो तुरंट छुपा दे आते थे, तो ये उनका सम्मान होता था, पहले बड़ी परंप्राई थी, जैसे घर में कोई बुजुर्ग आता था, तो बहुएं एकदम अपने सिर को ढख लेती, क्या सभ्यता थी, अब तो, अब करो जितनी मरजी करनी है, ये तहजीब है, ये संस्कृति है हमारी, और इस संस्कृति से घर सुद्रा करते थे, अब गया जमाना वो, और उसी की मझे से परिवार तूट रहे हैं, क्योंकि जब चोटे योड़ों की शरम ही खतम हो जाएगी, वहां मरियादा खतम हो जा और में संथ होकर के भी कितना बड़ा संग क्यों ना हो मैं संग की भी रक्षा नहीं कर पाएंगे हम संथ लोग भी समाचारी यह संग को सुविवस्थित रखती है इसको अभ्युथान कहते हैं गुरुवों की पूजा होती है एक और है इसके अंदर आखरी तिरी रत नो की प्राप्ती है तु उपसंपदा पाए अन्य गनों में जाकर भीक्षो अपना ज्यान बढ़ाए गुरु अज्यासे ऐसा करले इसका ध्यान रखालो जीवन धन्य बनालो जीवन धन्य बनालो वीर प्रभु की अंतिम वानी सुन लोर सुनालो जीवन धन्य बनालो जीवन ये दस्वी समाचारी है उपसंपदा जैसे की जिस समुदाय में किसी की दिक्षा हुई है वहां पढ़ने की विवस्ता नहीं है और उसे पता चला कि फला संत फला आचारी के पास इस विद्या को सिखाने की कला है योग्यता है तो अपने गुरू के पास जाए सबसे पहले गुरू के पास जाए कि मैं ये चीज सीखना चाहता हूँ आपकी अग्या हो तो वहां जाओं तो गुरू की अग्या से वहां जाना और उस आचारीय को ही अपना सर्वस्व मानना क्योंकि जिससे शिक्षा ली है जो शिक्षित कर रहा है उस वक्त तक उसको अपने गुरू के पद पर बैठा करके रखना ये पहले हुआ करता था अब नहीं रहा पहले एक संथ दूसरे गण में केवल सीखने के लिए जा सकता था लेकर तब तो समाचारी की ऐसी मजबूत को दिवार खड़ी कर देगा नौ एंट्री आपका बच्चा भी तो आपसे पूछता है कि मेरी बेस्ट एजुकेशन फला सहर के अंदर होती है तो आप अपने बच्चे को वहां पढ़ने के लिए भेजते या नहीं भेजते थे भेजते थे विश्वास करके यही तो कि मेर बच्चा वहां सीख करके वापिस आएगा मेरे पास गुरू को भी अपने शिष्चे पर भरोसा होना चाहिए और शिष्चे को भी अपने गुरू के परती कि जिन्होंने मेरी सेवा को इगनोर करके यह कहा कि तू मेरी सेवा मत कर तू पहले शिक्षा ग्रहन कर जा तू वह कुछ शीक करके आए तो इन चीजों से शिष्य भी बंधेविये रहते हैं गुरु भी बंधावर रहता है तो ये चीजे उप्रसंपदा ये दस समाचारी हैं विशेश वैसे तो इसके अंदर और भी कई बाते हैं कि स्वाध्याय कब करे ध्यान कब करे शयन कब करे प्रतिलेखना कब करे इन सभी की बड़ी विश्तिरत व्याख्या है ये हमारी जीवन का समिधान है ये समाचारी नहीं है ये असली समाचारी है कई लोग कहते हैं महारी समाचारी अलाओ नहीं करती हमारी समाचारी अलाओ नहीं करती ये महाबीर की समाचारी है जो समाचारी बन सकते हो, हम भी संद और साध्वी का जीवन अपना करके अपने जीवन का उध्धार कर सकते हैं, इतना कहकर के यहीं पर पूर्ण विराम लेता हूं